दोस्तों नमस्कार और Study with Gyan Prakash में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करेंगे फ्रेंड्स कुछ ऐसे अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के बारे में जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। कमिंग डेज में जितने भी परीक्षाएं होने जा रही हैं like as UP triple S C, lower PCS, RRB, NTPC, SSC, CGL और बैंक इत्यादि की, तो उन सभी परीक्षाओं में ये सारे बिंदु जो मैं आपको बताने वाला हूँ उनके लिहाज से बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। एक से दो प्रश्न आपको इस छोटे से वीडियो से पूछे जा सकते हैं, इसलिए पूरा वीडियो आप जरूर देखें। फ्रेंड्स, ये ऐसे संगठन हैं जो पूरी दुनिया में अपना एक विशेष महत्व रखते हैं। तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इन संगठनों की स्थापना कब हुई, इनका मुख्यालय कहाँ पर है, सदस्य देखो की देशों की संख्या कितनी है, साथ ही साथ ये भी कि इनको बनाने के पीछे क्या ऑब्जेक्टिव रहा। तो फ्रेंड्स, इसलिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और अगर आप इस वीडियो की PDF डाउनलोड करना चाहते हैं तो सीधे आप इसे हमारे Telegram Channel पर जाकर प्राप्त कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पर हम लोग संयुक्त राष्ट्र संघ के बारे में, जिसको आप शॉर्ट फॉर्म में यूएनओ के नाम से भी जानते हैं। देखिए, इसकी स्थापना हुई थी 1945 में। कब हुई थी? 1945। देखिए फ्रेंड्स, इसका जो मुख्यालय है, हेडक्वार्टर, वो न्यूयॉर्क में है और वर्तमान में सदस्य देशों की संख्या है कितनी? एक सौ तिरानवे। एक सौ तिरानवेवां जो इसका सदस्य बना है वो बना है दक्षिण सूडान। याद रखिएगा। आपको बताते चले फ्रेंड्स कि यूएनओ एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जिसका उद्देश्य है अंतर्राष्ट्रीय कानून को सुविधाजनक बनाना, अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा, आर्थिक विकास, सामाजिक प्रगति, मानवाधिकार और विश्व शांति के लिए कार्यरत है ये संस्था। वर्तमान में इसके महासचिव कौन है? एंटोनियो गुटेरस। ठीक है, याद रखिएगा। अब अगला अगला जो संगठन है वो है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, जिसको आप जानते हैं IMF के नाम से। फुल फॉर्म भी इसका कभी-कभी परीक्षाओं में पूछा जाता है। तो फ्रेंड्स, इसका फुल फॉर्म है international monetary fund. International monetary fund स्थापना हुई है इसकी 1945 में और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है वाशिंगटन डीसी में। कुल एक सौ नवासी देश इसके सदस्य हैं। ठीक है, और इसका जो उद्देश्य है वो क्या है? देखिए, वैश्विक वित्तीय सहयोग, सिक्योर फाइनेंशियल स्टेबिलिटी और फैसिलिटेट इंटरनेशनल ट्रेड, यानी कि वैश्विक जो व्यापार है उसको बढ़ावा देना, साथ ही साथ high employment and sustainable economic growth भी इसका मुख्य उद्देश्य है। सबसे बड़ी बात यह है कि ये पूरी दुनिया में गरीबी को बढ़ाने की दिशा में कार्यरत है IMF। ठीक है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, याद रखिएगा।
तीसरा संगठन है विश्व बैंक। निश्चित रूप से आप इसके बारे में जानते होंगे। विश्व बैंक की स्थापना हुई थी 1945 में। इसका जो हेडक्वार्टर है वो है वाशिंगटन डीसी। वर्तमान में सदस्य देशों की संख्या कितनी है? एक सौ नवासी। देखिए यहाँ पर आईएमएफ और WORLD BANK दोनों में जो सदस्य देखें देश हैं उनकी संख्या 189 है। तो WORLD BANK का उद्देश्य क्या है फ्रेंड्स? इसका ऑब्जेक्टिव है सदस्य राष्ट्रों को पुनर्निर्माण और विकास के कार्यों में आर्थिक सहायता देना। ठीक है, आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स और अब बात करते हैं हम लोग डब्ल्यूटीओ के बारे में। विश्व व्यापार संगठन, वर्ल्ड ट्रेड Organization, स्थापना इसकी हुई थी 1995 में और इसका जो मुख्यालय है वो जिनेवा में है। सदस्य देशों की संख्या है एक सौ चौंसठ और जो अंतिम सदस्य बना है यानी कि एक सौ चौंसठवां जो सदस्य है वो बना है अफगानिस्तान। ठीक है, अब अगला संगठन है एशियाई विकास बैंक। तो अक्सर चर्चा में रहता है ये एशियाई विकास बैंक, एडीबी इसको शॉर्ट फॉर्म में जानते हैं, एशियन डेवलपमेंट बैंक। और इसकी स्थापना हालांकि बहुत पहले हुई थी, कब हुई थी? 1966 में, उन्नीस सौ छियासठ में। इसका जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है? मनीला में। और वर्तमान में इसके जो सदस्य देश हैं वो हैं 67। ठीक है, चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगले संगठन पर। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के बारे में बात करते हैं। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन स्थापना इसकी हुई थी 1919 में और इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है? जिनेवा में। और इसके जो सदस्य देश हैं उनकी संख्या है 185। ठीक है, अगला है दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों का संघ, इसको नाम दिया गया है ASEAN, आसियान के नाम से इसे जाना जाता है। बहुत सारे लोग नहीं जानते हैं और अक्सर परीक्षाओं में इसका फुल फॉर्म पूछा जाता है। तो मैं आपको बताता चलूं कि ASEAN का फुल फॉर्म क्या है। इसका फुल फॉर्म है A is stand for association and rest of the letters are stand for association of South East Asian nation. ठीक है, क्या? Association of South East Asian nation, ASEAN, दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों का संघ। स्थापना इसकी हुई थी कब? 1967 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? जकार्ता में है। और वर्तमान में इसके जो सदस्य देश हैं उनकी संख्या है 10। ठीक है, तो फ्रेंड्स बहुत तेज़ी से मैं रिवाइज करवा रहा हूँ आपको, क्योंकि ये सारे पॉइंट्स, ये सारे जो Organization है वो इंपॉर्टेंट हैं और इनके बारे में आपको एक संक्षिप्त जानकारी मिलनी चाहिए। तो यहाँ पर चलते हैं अब अगले संगठन पर। अगला संगठन है नाफ्टा, NAFTA। इसकी स्थापना हुई थी 1992 में और वर्तमान देशों की संख्या है इसके सदस्य देश इसके हैं 3। ठीक है, अगला है एपेक, APEC, और इसकी जो स्थापना हुई है वो हुई थी उन्नीस सौ नवासी में और इसका भी कहीं हेडक्वार्टर नहीं है। सदस्य देश हैं इसके कितने? 21, 21 देश। ठीक है, चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं यूरोपियन यूनियन के बारे में, जिसको आप यूरोपियन संघ के नाम से जानते हैं। स्थापना इसकी हुई थी 1958 में, बहुत पहले, और इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है? वो ब्रुसेल्स में है। और वर्तमान में इसके जो सदस्य देश हैं उनकी संख्या कितनी है? उनकी संख्या है 28। ठीक है, कितनी है? 28। तो फ्रेंड्स ये हो गया आपका यूरोपियन यूनियन। और अब आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे नाटो के बारे में। नाटो, तो यहाँ पर देखिए नाटो की स्थापना कब हुई थी? 1949 में, उन्नीस सौ उनचास में। और इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है? ब्रुसेल्स, बेल्जियम में। और इसके कुल 29 सदस्य हैं और उनतीसवां यानी कि जो अंतिम सदस्य बना है वो बना है मॉन्टेनिग्रो। ठीक है, मॉन्टेनिग्रो। चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं हम लोग विश्व स्वास्थ्य संगठन, जिसको आप डब्ल्यू एच ओ के नाम से जानते हैं, वर्ल्ड हेल्थ Organization. स्थापना हुई थी 1948 में और इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है? जिनेवा में। और इसके वर्तमान में सदस्य राष्ट्र हैं उनकी संख्या है एक सौ चौरानवे। ठीक है, चलिए आगे है देखिए आपका ओपेक। तो ओपेक बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ओपेक के बारे में आपको पता होना ही चाहिए फ्रेंड्स। और ओपेक का देखिए जो फुल फॉर्म होता है उसको आप लोग समझ लीजिए। O is stand for organisation, P is stand for petroleum, E is stand for exporting and C is for countries. मतलब organisation of petroleum exporting countries, ये है आपका फुल फॉर्म किसका? ओपेक का। स्थापना इसकी कब हुई थी? 1960 में। और इसका जो देखिए 1965 में इसका जो मुख्यालय बनाया गया वो वियना ऑस्ट्रिया में बनाया गया है। और वर्तमान में इसके सदस्य राष्ट्रों की संख्या है 11। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब बात करते हैं हम लोग एस ए ए आर सी, यानी कि जिसको आप सार्क देशों के नाम से जानते हैं, दक्षेस राष्ट्र के नाम से भी ये पुकारे जाते हैं। एस ए ए आर सी का फुल फॉर्म क्या होगा इसके बारे में भी आप जान लें, क्योंकि अक्सर एस ए ए आर सी का फुल फॉर्म भी पूछा जाता है। फिलहाल फ्रेंड्स इसका जो हिंदी में फुल फॉर्म होगा वो होगा दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन। और वर्तमान में इसके कुल 8 सदस्य हैं, मतलब कि 8 सदस्य राष्ट्र हैं। और इसका जो हेडक्वार्टर है वो काठमांडू में है। स्थापना हुई थी 1985 में, 1985 में। ठीक है, तो याद रखिएगा ये सारे पॉइंट्स बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। और इसकी स्थापना हुई थी 1985 में, 8 दिसंबर 1985 को। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं हम लोग अब जी फिफ्टीन के बारे में। जी फिफ्टीन, तो फ्रेंड्स जी फिफ्टीन का की स्थापना कब हुई थी? 1989 में, और इसका जो मुख्यालय है वो जिनेवा में है। सदस्य राष्ट्रों की संख्या है सत्रह। आर्थिक सहयोग एवं विकास संगठन, जिसको आप OECD के नाम से जानते हैं, स्थापना हुई थी 1948 में। पेरिस में इसका जो हेडक्वार्टर है, चौंतीस देश इसके सदस्य हैं। और इसके बाद जो इम्पोर्टेंट है वहाँ पर चलते हैं, यूनेस्को के बारे में बात करते हैं फ्रेंड्स। लेकिन उसके पहले आप लोग जान लीजिए यहाँ पर दो और भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं जो कि एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। पहला है संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी उच्चायुक्त, जिसको आप UNHCR के नाम से जानते हैं। तो इसकी स्थापना हुई थी 1951 में, जिनेवा में इसका मुख्यालय है। और संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद UNHRC की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ तिरानवे में, मुख्यालय है जिनेवा में। अब बात करते हैं यूनेस्को के बारे में। UNESCO, UNESCO is stand for United Nation Educational Scientific and Cultural Organization. Headquarter इसका कहाँ पर है? पेरिस में है। स्थापना इसकी हुई थी 1946 में, ठीक है, सोलह नवंबर उन्नीस सौ छियालीस को इसकी जो है स्थापना हुई थी। और फ्रेंड्स इसमें कुल अब तक जो है एक सौ पंचानवे देश इसके सदस्य बन चुके हैं। तो याद रखिएगा यूनेस्को की स्थापना कब हुई थी? 1946 में, पेरिस में इसका जो है हेडक्वार्टर है। और अब बात करते हैं FAO के बारे में, फूड एंड एग्रीकल्चर Organization के बारे में। स्थापना हुई थी 1945 में, इसका मुख्यालय है रोम में और सदस्य राष्ट्र हैं एक सौ चौरानवे। आगे बढ़ते फ्रेंड चलते हैं अगले पॉइंट पे और अब बात करेंगे विश्व डाक संघ के बारे में। इसको जानते हैं यूपीयू के नाम से। U is stand for universal, P is for postal and U is for union. तो यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन, और इसकी जो स्थापना हुई थी वो हुई थी अठारह सौ चौहत्तर में। बर्न में इसका मुख्यालय है, एक सौ बानवे देश इसके सदस्य हैं। और इसके बाद बात करेंगे संयुक्त राष्ट्र बाल कोष के बारे में, जिसको आप यूनिसेफ के नाम से जानते हैं। चलिए आप लोग बताइए कि यूनिसेफ का फुल फॉर्म क्या होता है, ठीक है, ये एक सवाल है आप सभी लोगों के लिए। स्थापना इसकी थी 1946 में, न्यूयॉर्क में इसका मुख्यालय है, एक सौ नब्बे देश इसके सदस्य हैं। अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा अभिकरण, इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी, इसका, इसकी जो स्थापना हुई थी वो हुई थी 1957 में, वियना में इसका मुख्यालय है और एक सौ इकसठ देश इसके सदस्य हैं। विश्व बौद्धिक संपदा संगठन डब्ल्यू I P O, वाइपो या यूपी भी आप कहेंगे इसे, वीपो के नाम से भी आप इसे बुला सकते हैं। उन्नीस सौ सड़सठ में इसकी स्थापना हुई थी, जिनेवा में इसका मुख्यालय है, एक सौ छियासी देश इसके सदस्य हैं। राष्ट्रमंडल के नाम से जो खेल होते हैं उसके बारे में आपको पता ही होगा। जितने भी उपनिवेश थे ब्रिटेन के पहले, वो सारे उपनिवेश राष्ट्रमंडल में शामिल होते हैं। और स्थापना इसकी हुई थी 1926 में, मुख्यालय है लंदन में, वर्तमान में 23 देश इसके सदस्य हैं। गुट निरपेक्ष आंदोलन एन ए एम, स्थापना हुई इसकी 1961 में और 120 देश इसके सदस्य हैं। इंटरपोल, देखिए इंटरनेशनल पुलिस से बना हुआ है ये शब्द इंटरपोल, और इसकी स्थापना कब हुई थी? 1923 में। लियोन्स फ्रांस में इसका जो है मुख्यालय है। एक सौ बानवे देश इसके सदस्य हैं और एक सौ बानवेवां सदस्य बना है फिलिस्तीन, ठीक है, फिलिस्तीन। इसके बाद आता है आपका IBSA, I B S A, I is stand for India, B is for Brazil and S A for South Africa. यह एक डायलॉग फोरम है जिसकी स्थापना हुई थी 2004 में। तो आप देख रहे हैं इंडिया, ब्राजील और साउथ अफ्रीका, तो यहाँ पर कुल मिला के तीन देश इसके सदस्य हैं। ब्रिक्स देश स्थापना हुई थी 2009 में, सदस्य देशों की संख्या है पाँच। कौन कौन से देश हैं? B is for Brazil, R is for Russia, I is for India, C is for China and S is stand for South Africa. तो ये हो गए आपके ब्रिक्स देश। तो फ्रेंड्स ये हैं वो इम्पोर्टेंट INTERNATIONAL ORGANIZATION जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो इनके बारे में सारी जानकारियाँ मैंने आपको संक्षिप्त रूप में उपलब्ध करवा दी हैं। इसकी PDF आप लोग डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे Telegram Channel पर आकर डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you so much पूरा वीडियो देखने के लिए। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें, और इस प्रकार के अगर वीडियो आपको पसंद आते हैं फ्रेंड्स तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन टाइमली आपको मिल सके। Thank you so much, मिलते हैं अगले वीडियो में, आज्ञा दीजिए, नमस्कार, जय हिंद।